तो चलिए गाईज मैच नमबर 11 होने वाला है कॉलकाता किंग्स के खिलाफ तो गाईज मार्टिन गप्टिल का जो लुक है वो मैंने चेंज कर दिया है और गाईज आज हम प्लीइंग 11 में बिल्कुल भी चेंजिस नहीं करने वाले तो गाईज आप बस वीडियो को लाइक कर कर लेते हैं कॉलकाता किंग्स के जो कैप्टन है वो है केल राहूल तो चलिए गाईज टॉस का टाइम हो चुका है और हैट्स इस अ कॉल तो देखते हैं गाईज पिछली बार टॉस हार गई थे लेकिन गाईज इस बार कोसेज करेंगे कि टॉस को जीट जाएं तो फाइनल के गाईज मैच की स्टार्टिंग हो चुकी है पहली बाल डिफेंस किया है केल राहूल ने तो गाईज तीसरी बाल नो बाल है और सिदा सिक्स के लिए खेल दिया है केल राहूल ने गाईज तो तीसरी बाल पर सिक्स लगाया केल राहूल ने और नो बाल है फ्री हिट मिले क केल राहूल को तो वाइड लेंद थी और कर थी सिदा चार रनों के लिए खेल दिया है केल राहूल ने तो आज कमाल के बल्ले बाजी देखी जा रही है केल राहूल के बल्ले से तो गाइज क्या कमबेक करेंगे जस्परिद भुमरा रिवर्स स्विंग थी सीधा बोल्ड किया है केल राहुल को तो गाइज कमाल का कमबेक किया है जस्परिद भुम्रा ने तो गाइज दो बॉलों में बाउंडरी लगी थी नो बॉल हुई थी गाइज लेकिन उसके बाद कमाल का कमबेक किया जस्परिद भुम्रा ने गाई सीधा बोल्ड किया है केल राहुल को तो गाई दूसरे ओवर की शुरुवात करवाएंगे लसेद मलिंगा रिवर्स स्विंग थी गाईस सीधा फिल्डर के पास खेल दिया है शॉट सिंगल आसानी से मिल जाएगा डायरेक्ट थ्रो है तो गाईस पीछे की तरफ शॉट खेल दिया है और सिधा चार रनों के लिए जाएगी इसी के साथ कॉलकाता के सत्रे रन हो चुके हैं गाईस तो रिवर्स स्विंग और सिधा बोल्ड कर दिया है लसिद मलिंगा ने गाईस क्या ही कमाल की योरकर लेंथ बॉल्ड डाली गाईस सीधा बोल्ड कर दिया है और एक और जटका लगता हुआ कॉलकाता किंग्स को तो चलिए गाईस इनिंग को मैंने ओटो प्ले कर दिया है और गाइस जो हमें टार्गेट मिला है वो मिला है 132 रंस का तो गाइस आज एक बदलाव करेंगे ओपनिंग में विराट कोली को और AB डिवलियर्स को लेकर आएंगे इस बार ओपनिंग कराने के लिए गाइस हर बार मार्टिन, गब्टिल और विराट कोली आते हैं तो पहली बॉल गाइस यहां मिस हुई है गुड टैमिंग रिया गाइस चार रं मिलेंगे विराट कोली को कमाल का शौट खेला गाइस विराट कोली ने और अपने इनिंग की शुरुआत किया गाइस चौके के साथ तो गाइस इसी के साथ चैन नहीं राजाज का भी गाइस खाता खुल चुका है और चार रं पूरे हो चुके है लेट टैमिंग रिया गाइस फिल्डर को बीट करते हो इसीदा चार रनों के लिए तो बैक टु बैक बाउंडरी ज़र विराट कोली गाइस दो बालों में लगातार दो चौके और इसके बाद गाइस नो बाल और फ्री हिट भी परफेक्ट टैमिंग रही है गाइस फ्री हिट पर और चौका ही मिलेगा लेकिन विराट कोली को तो निराश रहेंगे गाईज परफेक्ट टाइमिंग पर चौंका मिला है सिरा सिक्स मिलना चाहिए था तो अर्ली टाइमिंग गाईज एबी डिवलियर्स और यहाँ पर पहली ही बॉल पर आउट हो चुके हैं एबी डिवलियर्स तो गाईज चैन नही राजास को बहुत बड़ा जटका मिलता हुआ गाईज तो अब आचुके हैं मार्टिन गप्टिल अर्ली नाइस ट्राइट टाइमिंग गाईज फिल्डर को बीट करते हो सीधा चार रनों के लिए और इसी के साथ 21 रन कम्प्रीट हो चुके हैं पर्फेक्ट टाइमिंग रिया गाईज इस बार सिक्स के लिए जाएगी और गाईज कमाल का सिक्स निकला है वराट कोली के बल्ले से अर्ली नाइस ट्राइट टाइमिंग मार्टिन गब्टिल और गाईज एक और चौंका मिलेगा मार्टिन गब्टिल को गुड टाइमिंग रिया इस बार गाईज फिर से चौका मिलेगा मार्टिन गब्टिल को तो दो चौके गाईज इस ओवर के अंदर अभी तक आ चुके हैं तो गाईज सीधा फिल्डर के हातों में गया है कैच गाईज बल्ले का किनारा लेते हुए सीधा फिल्डर के हातों में और बहुत बड़ी विकेट मिलती हुई कॉलकाता किंग्स को विराट कोली की विकेट मिली है गाईज तो अब आच चुके हैं गाईज रविंद्र जाडे जा तो 9 इनिंग्स के लिए हैं और 114 एरण मनाए हैं भी तक लेट टैमिंग रही है क्या फिल्डर को बीट करेगी जी हाँ गाईज सेफ है यहाँ पर रविंद्र जाडे जा और शुरुवात किये अपनी इनिंग की चौके के साथ परफेक्ट टैमिंग रही है गाईज इस बार सिधा 6 के लिए जाएगी गेंद तो गाईज दूसरी बॉल पर रविंद्र जाडे जाने 6 लगा दिया है और इसी के साथ 10 रन कम्पीट हो चुके है इस बार गाईज गुड टैमिंग रही है लाश्ट बॉल ती ये इस ओवर की और चौके के साथ फिनिश किया है रविंद्र जाडे जाने और इसी के साथ चैन्ने राजाज के 60 रन कम्पीट हो चुके है मार्टिन गप्टेल परफेक्ट टैमिंग तो गाईज सीधा फिल्डर के हाथों में गया है कैच गाईज फिल्डर मौझूद थी अगर फिल्डर वहा नहीं होते तो ये सीधा 6 के लिए थी गाईज गेंद तो अब आ चुके हैं रिशाप पंथ परफेक्ट टैमिंग सीधा 6 के लिए जाएगी गाईज गेंद तो कमाल की शुरुवात के है रिशाप पंथ ने तो गाईज फिल्डर को बीट करेगी अर्ली नाइज ट्राइ टैमिंग और चौका मिलेगा रिशाप पंथ को तो अपनी दूसरी गेंद पर चौका लगा दिया है राविंद्र जाडेजा गुड टैमिंग और फिस से चौका मिलेगा तो गाईज 6 बॉलों में 18 रन राविंद्र जाडेजा तो गाईज हर बार आते हैं हर बार अच्छी पारी खेल कर जाते हैं परफेक्ट टैमिंग थी गाईज बले पर नहीं आए सिधा बोल्ड किया है यहाँ पर कॉलकाता किंग्स ने राविंद्र जाडेजा को तो गाईज बहुत बड़ा जटका यहाँ पर लगता हुआ चैन नही राजाज को तो अब आच चुके हैं आप सभी के फिवरेट महिंद्र सिंग धौनी परफेक्ट टैमिंग और महिंद्र सिंग धौनी ने सुरुवात किया गाईज सिधा सिक्स के साथ तो गाईज अरली नाइस टैमिंग रही है सिधा फिल्डर के हाथ में गई है गाईज गेन और डबल यहाँ पर आसानी से चुरा लेंगे अरली नाइस टैमिंग फिर से है गाईज लेकिन इस बार फिल्डर यहाँ पर नहीं रोक पाएंगे गेन को सिधा चार रनों के लिए गाईज इसी के साथ रिशाप पंद के भी 20 रन कम्पीट हो चुके है गुड टैमिंग रिया गाईज और यहाँ पर सिधा फिल्डर के पास गई है गेंद डबल यहाँ पर आसानी से आ जाएंगे तो महेंदर ऋन स्ट्राइक पर्फेक्ट टाइमिंग गो फोर 6 तो गाईज पहली ही बॉल पर 6 लगा दिया इस आवर की पहली गेंदी और सिक्ष के लिए भी जाएं महेंदर सिंग धोनी ने अर्ली नाइस ट्राइट टाइमिंग चौका मिलेगा दूसरी बॉल पर महेंदर सिंग धौनी ओन रो गाईज चार बॉलों में 16 रन महेंदर सिंग धौनी लेट टाइमिंग रही है क्या फिल्डर को बीट करेगी जी हाँ गाइस फिल्डर को बीट करते हैं शिदा चार रनों के लिए और इसी के साथ 106 रन कम्पिट हो चुके हैं अर्ली नाइस ट्राइट टाइमिंग फिर से आज इस ओवर को जरूल से जरूल भड़िया बना कर जाएंगे महेंदर सिंग धौनी गाइज तो कमाल का ओवर रहा है अभी तक तो चैन्नी राजास के लिए पर्फेक्ट टाइमिंग गाइज महेंदर सिंग धौनी तो इसी के साथ 30 रनों पर पहुँच चुके हैं महेंदर सिंग धौनी गाइज तो कमाल का ओवर रहा गाइज पिछला वाला तो रिशाब पंथ ओना श्ट्राइक पर्फेक्ट टाइमिंग गो फौर सिक्स गाइज और इसी के साथ रिशाब पंथ भी 28 रनों पर पहुँच चुके हैं गोड टैमिंग रिया गाइज फिल्डर को बीट करेगी सीधा चार रनों के लिए तो इसी के साथ 32 रन पर पहुँच चुके हैं रिशाब पंथ तो गाइज आज एक भी 50 नजर नहीं आई इस मैच के अंदर गाइज ये कमी जरूर खलेगी गाइज परफेक्ट टैमिंग गाइज और इसी के साथ मैच को फिनिश किया है रिशाब पंथ ने तो गाइज कमाल का मैच रहा और इसी के साथ चैन नही राजाज वान बाई 6 विकेट तो बहुती भड़िया केमिस्ट्री देखी गाइज आज हमने रिशाब पंथ की और गाइज माहेंद्र सिंग धानी की तो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आयोगी तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए आयो चैनल को जरूल से सब्सक्राइब कर देना क्योंकि गाइज अगले मेने से यानि कि आक्टुबर मन्द से गाइज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी केरियर मोर्सी